हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपसे Bhabha Atomic Research Centre में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, ये वैकेंसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आई हुई है। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कि इसके फॉर्म को सबमिट करने की ओपनिंग डेट क्या है एंड आप इसके फॉर्म को कब तक सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी ओपनिंग डेट 4 जनवरी 2021 की रखी गई है एंड इसके फॉर्म को सबमिट करने की Closing Date यहाँ पे 22 जनवरी 2021 की रखी गई है। तो चलिए दोस्तों, इसमें आप देखते हैं कि इसमें कितनी पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है एंड इसमें किस पोस्ट में कितनी वैकेंसीज दी गई हैं। तो दोस्तों, इसमें पहली है Stipendiary Training Category First के लिए, जिसके लिए 11 वैकेंसी रखी गई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए 4 है, एसटी के लिए 2, ओबीसी के लिए 1, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई वैकेंसी नहीं दोस्तों, एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए 4 वैकेंसी दी गई हैं। इसमें ट्रेनिंग के समय पर मंथ फर्स्ट ईयर में 16,000 की पर मंथ सैलरी दी जानी है दोस्तों, एंड सेकेंड ईयर इनको 18,000 की सैलरी पर मंथ दी जाएगी। दोस्तों, इसमें 2 साल का ट्रेनिंग पीरियड रखा गया है। एंड बात करते हैं आपकी अब किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज दी गई हैं। इसमें केमिस्ट्री के लिए एक वैकेंसी दी गई है दोस्तों, जो कि एससी के लिए है। केमिकल के लिए 3 वैकेंसी है, जिसमें से एक एससी के लिए, एक एसटी के लिए एंड एक यूआर के कैंडिडेट के लिए। मैकेनिकल के लिए 2 वैकेंसी दी गई हैं दोस्तों, जिसमें से एक एसटी के लिए है एंड एक यूआर के लिए। इलेक्ट्रिकल के लिए 2 वैकेंसी है दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए एक है एंड यूआर के लिए एक रखी गई है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 3 वैकेंसी दी गई हैं, जिसमें से एससी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक है एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी दी गई है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन एंड एजुकेशन की। तो इसमें BSc with minimum 60% pass candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। साथ में यहाँ पे diploma in engineering in 3 years, after SSC on 2 years and after HSC and BSc के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, जिन्होंने 60% मार्क्स से अपने कोर्स को क्वालिफाइड किया हो। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो इसमें एज लिमिट मिनिमम 18 साल एंड मैक्सिमम 24 साल की रखी गई है दोस्तों। और बात करें इसमें सिलेक्शन मेथड की, तो इसमें स्कैनिंग टेस्ट एंड इंटरव्यू के थ्रू इसमें सिलेक्शन किया जाना है। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे सैलरी पैकेज की कि इसमें आफ्टर ट्रेनिंग इसमें कितनी सैलरी दी जानी है। तो इस वैकेंसी में ट्रेनिंग के बाद 44,900 की यहाँ पे सैलरी निर्धारित की गई है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे सेकंड एक्सिप Stipendiary Training Category की सेकंड के लिए, जिसके लिए 36 वैकेंसी दी गई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए 6 हैं, एसटी के लिए 4, ओबीसी के लिए 6, ईडब्ल्यूएस के लिए 1 एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए 19 वैकेंसीज दी गई हैं। दोस्तों, इसमें फर्स्ट ईयर ट्रेनिंग में पर मंथ 10,500 की सैलरी दी जानी है एंड सेकेंड ईयर यहाँ पे 12,500 की यहाँ पे सैलरी दी जानी है। दोस्तों, इसमें भी 2 साल का ट्रेनिंग पीरियड रखा गया है। अब देखते हैं दोस्तों कि इसमें डिपार्टमेंट बाई यहाँ पे कितनी वैकेंसीज किस डिपार्टमेंट के लिए रखी गई है, तो इसमें केमिकल प्लांट ऑपरेटर के लिए आठ वैकेंसी दी गई हैं दोस्तों, जिसमें से एसटी के लिए दो हैं, ओबीसी के लिए एक, एन यू आर के कैंडिडेट के लिए पाँच रखी गई हैं। फील्डर के लिए चौदह हैं, जिसमें से एससी के लिए चार हैं, एसटी के लिए एक है, ओबीसी के लिए तीन हैं, एंड ईडब्ल्यूएस के लिए एक, एन यू आर के कैंडिडेट के लिए पाँच वैकेंसीज दी गई हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए पाँच वैकेंसी है दोस्तों, जिसमें से एसटी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक, एन यू आर के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी दी गई है। दोस्तों इलेक्ट्रिकल के लिए तीन वैकेंसी दी गई हैं, जिसमें से एससी के लिए एक है, एन यू आर के कैंडिडेट के लिए एक दो वैकेंसी रखी गई है। कारपेंटर के लिए एक वैकेंसी है दोस्तों, जो यू आर के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। एंड ड्राउगस्ट मैन सिविल के लिए एक वैकेंसी दी गई है दोस्तों, जो कि यू ओबीसी के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। एंड ड्राउगस्ट मैन मैकेनिकल के लिए दो वैकेंसी रखी गई है दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए एक है एंड यहाँ पे यू आर के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी रखी गई है। मासून के लिए दो वैकेंसी है दोस्तों, जो कि यू आर के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। टोटल छत्तीस वैकेंसी यहाँ पे दी गई है। दोस्तों अब बात करते हैं इसमें क्वालिफिकेशन एंड एजुकेशन की, तो इसमें minimum sixty percent marks in a grade in H S C and twelfth with physics, chemistry and mathematics के candidate and minimum sixty percent a grade marks S S C with science and mathematics के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एंड साथ में यहाँ पे minimum sixty percent marks in S S C with science and math and साथ में यहाँ पे one year duration I T I in fitter electronics mechanic and electrical corporator and draughtsman civil and draughtsman chemical के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अब देखते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो इसमें भी मिनिमम एज लिमिट अठारह साल एंड मैक्सिमम बाईस साल की एज लिमिट रखी गई है दोस्तों। एंड इसमें सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे primary test and second stage में यहाँ पे एडवांस टेस्ट के थ्रू यहाँ पे कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाना है। दोस्तों अब यहाँ पे देख लेते हैं सैलरी पैकेज की कि इसमें सैलरी पैकेज कितना दिया जाएगा आफ्टर ट्रेनिंग। तो इसमें टेक्निकल बी के लिए लेवल थ्री के हिसाब से इक्कीस हज़ार सात सौ का सैलरी पैकेज रखा गया है एंड टेक्निकल सी के लिए यहाँ पे लेवल फोर के हिसाब से पच्चीस हज़ार पाँच सौ के सैलरी पैकेज निर्धारित किया गया है दोस्तों। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे टेक्निकल बी बॉयलर अटेंडेंट के लिए, जिसके लिए एक वैकेंसी दी गई है दोस्तों। एंड इसमें सैलरी पैकेज पर मंथ इक्कीस हज़ार सात सौ का रखा गया है। दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन एंड एजुकेशन की बात करें तो इसमें SSC plus boil second class boil attendant certificate and age limit की बात करें तो इसमें मिनिमम अठारह साल एंड मैक्सिमम पच्चीस साल की यहाँ पे एज लिमिट निर्धारित की गई है। दोस्तों इसमें selection process primary test and advance test and बाद में उसके थर्ड स्टेज में स्किल टेस्ट के थ्रू यहाँ पे कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाना है। दोस्तों यहाँ पे चौथा है वर्क।
असिस्टेंट ए के लिए, जिसके लिए बारह वैकेंसीज दी गई हैं दोस्तों, जिसमें से एससी के लिए दो हैं, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए एक, ईडब्ल्यूएस के लिए एक एंड यूआर के कैंडिडेट के लिए सात वैकेंसी दी गई हैं। चलिए दोस्तों, यहाँ पे देखते हैं इसमें सैलरी पैकेज की कि तो इसमें अठारह हज़ार की सैलरी रखी गई है, साथ में इनको अलाउंसमेंट भी दिया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से। एंड दोस्तों, इसमें qualification tenth and SSC pass out candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें मिनिमम एज लिमिट अठारह साल एंड मैक्सिमम सत्ताईस साल की एज लिमिट निर्धारित की गई है दोस्तों। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो इसमें फर्स्ट स्टेज में प्राइमरी टेस्ट होगा, जिसमें से मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चंस होंगे, साइंस के बीस एंड जनरल अवेयरनेस के दस क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे दोस्तों। इसमें सेकंड स्टेज पे एडवांस टेस्ट लिया जाएगा दोस्तों, जिसमें भी पचास ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे एज क्राइटेरिया की इसमें अपर एज लिमिट कितनी रखी गई है एंड इसमें कितना इनको रिलैक्सेबल एज दिया जाना है। तो दोस्तों, इसमें एस टी एस सी के कैंडिडेट को पाँच साल का, ओबीसी के कैंडिडेट के लिए तीन साल का यहाँ पे रिलैक्सेबल एज दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की कि इस वैकेंसी में कितनी एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है। तो दोस्तों, यहाँ पे ढाई सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है जनरल एंड ओबीसी के कैंडिडेट से, एंड यहाँ पे हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है एस टी एस सी कैटेगरी के कैंडिडेट से। दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे कि आप इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्त, या फिर आप अपने फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, आप इसके फॉर्म को 22 जनवरी 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching and listening.